आज की वीडियो होने वाली है नेक्स्ट अल्फ़ाबेट, और नेक्स्ट अल्फ़ाबेट जो चूज़ किया है मैंने वो है पी। पोलिंग में, वोटिंग में बहुत से लोगों ने बहुत से नाम दिए, ए लिखा, डी लिखा, जे लिखा, एम लिखा, बहुत सारे alphabets डाले, डब्ल्यू, ई, बहुत सारे। And I am so happy and I am so grateful to each one of you जिन्होंने मेरी एस वाली वीडियो को आप सबने इतना प्यार दिया, आप सबने शेयर किया और मुझे मतलब बहुत, मैं बता नहीं सकती कितना मुझे खुशी और सुकून मिला जब मैंने देखा ढाई लाख लोगों ने इसको शेयर किया है एक दूसरे के साथ। और बहुत सारे मैसेजेस भी आए मेरे पास एस वाले लोगों के, और बहुत प्यारे प्यारे लोगों के मैसेजेस आए जब उन्होंने बताया कि कैसे वो रेजोनेट कर पाए उसके साथ, उस वीडियो के साथ, और बहुत सारी चीज़ें उन्हें उसमें सिमिलर दिखी और उन्हें ऐसा लगा जैसे मैं उन्हीं के बारे में बात कर रही हूँ। आप सबकी इस हौसला अफजाई का, आप सबके प्यार का, इन सब चीज़ों के लिए थैंक यू सो मच, तहे दिल से आभार और शुक्रिया आप सबका। आज की वीडियो हम स्टार्ट करेंगे पी की, एंड तक जुड़े रहिएगा क्योंकि पी एक बहुत कमाल का अल्फ़ाबेट है और पी की जो एनर्जीज़ हैं वो बिल्कुल ही डिफरेंट हैं और बड़ी अनयूजुअल एनर्जीज़ हैं। और ये मुझे बहुत ऐसे वाले लोग बड़े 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 अलग से यूनिक से दिखते हैं, इस वजह से मैंने ये आउट ऑफ टर्न लिया है। और सेकंड रीज़न इसको आउट ऑफ टर्न लेने की ये है कि मेरे बेटे का बर्थडे है और उसका नाम पी से है और मैं चाहती हूँ कि आ, ये उसको मैं as a happy birthday gift दूँ और आ, उसको उसके बारे में ऑफ कोर्स माँ से ज़्यादा कौन जानता है, but it's always good to share and discuss things with the people whom it belongs to. तो वीडियो को स्टार्ट करें। नमस्ते, welcome to nitty gritty with doctor Neeti Kaushik and thank you so much for this beautiful abundant family. आपका तहे दिल से आभार और शुक्रिया मेरी वीडियोस को पसंद करने के लिए, मेरे चैनल को पसंद करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए, बहुत सारे लोगों के साथ शेयर करने के लिए। चलिए जी, प से स्टार्ट करते हैं। पी की हम बात कर रहे हैं, हम प की बात नहीं कर रहे। सबसे पहले तो अगर पी की बात करें तो alphabets को अगर हम गिनेंगे तो पी आता है नंबर सिक्सटीन पे, यानी अगर हम ए को वन बोलें, बी को टू बोलें, सी को थ्री बोलें, तो ऐसे में पी का नंबर आता है सिक्सटीन्थ। तो सिक्सटीन की अगर हम बात करें तो वन प्लस सिक्स, वन नंबर किसका हुआ? वन नंबर हुआ सन का, सूर्य, मतलब सूर्य देवता से तो ऊपर कुछ नहीं है, राइट। उसके बाद दूसरा नंबर किसका हुआ? सिक्स, लग्जरीज, वीनस, और वन प्लस सिक्स को ऐड किया तो क्या बना? सेवन। और सेवन किसका है? केतु का, गणेश जी का, बुद्धि का, समझदारी का। और अगर हम कैलेडियन numerology जिसको मैं फॉलो करती हूँ उसके हिसाब से हम चलें तो पी आता है किसके अंडर? एट के अंदर। तो यानी आपके पास एट के भी गुण हैं, which is Saturn, and eight का मतलब इन्फिनिटी एंड येस अबंडेंस। तो आप कमाल के लोग तो वैसे ही हो गए, आपके पास चार चार इतने इम्पॉर्टेंट देवता, देवी देवता हैं, मतलब देवी भी हैं, और सूर्य भगवान हो गए, लक्ष्मी माँ हो गई और सेवन गणेश जी हो गए बुद्धि के लिए और एट नंबर सैटर्न का शनि भगवान भी हो गए। तो भला आपको कौन रोक सकता है? आपकी लाइफ तो डेफिनेटली बहुत अच्छी है। अब जब हम पी अल्फ़ाबेट को देखते हैं तो हमें कैसे दिखता है पी अल्फ़ाबेट? पी अल्फ़ाबेट ऐसे नहीं लगता एक लंबा सा डंडा, यानी हेवन से लेके अर्थ तक का एक डंडा, और उसके मस्तिष्क मतलब उसके हेड में एक कर्व है। वो ऐसे लगता है ना कोई पावर का कर्व है, मतलब कोई something which is very very striking, मतलब यहाँ दिमाग बुद्धि उससे भरा हुआ है भंडार। वैसे भी गणेश जी को बात करें तो बुद्धि के तो भंडार हैं ही ना, और सूर्य की बात करें तो वैसे ही चमकना है। पी कैरी करता है अपने अंदर बहुत सारी पावर। जैसे जैसे अगर आप देखेंगे तो पी वाले लोग एक पर्पस के लिए पैदा होते हैं, मतलब पी वाले लोगों को पता होता है हमारी ज़िंदगी का पर्पस क्या है। वो उन्हें समझ में होती है कि वो शुरू से, यानी कहते हैं ना बचपन से ही बड़े होते हैं, बचपन से ही पर्पसफुल होते हैं, बचपन से ही पावर लिए रखते हैं और बचपन से ही उन्हें पता होता है कि हम यहाँ करने क्या आए हैं। बहुत हद तक वो इन चीज़ों का प्रतीक हैं। जैसे आप देखेंगे कि बहुत सारी प्रोमिनेंट जो प्रोफेशनल प्लेसेस हैं उनका नाम पी से स्टार्ट होता है, है ना। किसी भी कंट्री का प्राइम मिनिस्टर, किसी भी कंट्री का प्रेसिडेंट, एक स्कूल का हेड कौन होता है? प्रिंसिपल, साइकेट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट। बुद्धि की तेज़ तो ऑब्वियसली रहना ही हुआ, छः एक और छः साइकिक एबिलिटीज़ तो स्ट्रांग होती ही हैं। पी से हुआ पायलट, और जो देश चलाते हैं, नाम सुनते ही हंसी भी आ जाती है, पॉलिटिशियंस, वेल कुछ अच्छे भी होते हैं। पी से प्रीचर भी हो गया। हम सब जब बीमार होते हैं, तबीयत ठीक नहीं होती, तो हम किसके पास जाते हैं? फिजिशियंस के पास, है ना, जनरल फिजिशियन होते हैं। तो पी से फिजिशियन भी हो गए। तो है ना कमाल के लोग, ये सारे वो लोग हैं जिनकी life is there with a purpose, है ना। एक ना एक पर्पस है और एक पर्पस नहीं, अनेकों पर्पस होते हैं, और वो पर्पसफुल लाइफ के लिए उस पैशन से भरे हुए लोग अपनी ज़िंदगी में आते हैं और वो पर्पस फुलफ़िल करते हैं। पी वाले लोग ना हाईली साइकिक लोग होते हैं। उनको, उनकी साइकिक एबिलिटीज़ इतनी स्ट्रांग होती हैं, साइकिक रीडर्स बहुत अच्छे होते हैं। इनकी साइकिक एबिलिटीज़ इतनी अच्छी होती हैं कि ये कहीं भी चले जाएं, इन एनर्जीज़ को बड़ी जल्दी से भांप लेंगे, इनको समझ आ जाएगा ये जगह वर्थ है या नहीं है, यहाँ मैं आगे काम को मतलब अंजाम दे सकता हूँ या दे सकती हूँ या नहीं, या दीज़ पीपल या दिस प्लेस और दिस ऑर्गेनाइजेशन या ये जगह या ये लोग, ये इस तरह की जगह क्या एक पॉजिटिव ऑरा रखती हैं, क्या ये कुछ इनसे पॉजिटिविटी मिल सकती है या नहीं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, ये लोग बड़े पैशनेट होते हैं लव के अंदर, प्यार के अंदर। ये पैशन से भरे हुए इंसान होते हैं, ज़िंदा दिल इंसान होते हैं। पी के साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम है। अब जैसे मैं कहती हूँ ना, हर एक अल्फ़ाबेट के साथ प्लसेस एंड माइनसेस होते हैं, तो आप लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या है, आप ओवर एनालाइज करते हो, बुद्धि का इस्तेमाल बहुत बार बहुत ज़्यादा कर लेते हो। छोटी सी भी बात होगी आप उसको रबड़ की तरह स्ट्रेच करोगे, इलास्टिक की तरह स्ट्रेच करोगे और उसको ओवर एनालाइज करोगे। और जब जब ओवर एनालाइज करते हो तो आप बिना बात के लिए कहते हैं ना मथते रहोगे, मथते रहोगे।
अननेसेसरीली आपको पीसफुल नींद नहीं आएगी, है ना। तो इसलिए चीज़ों में से ओवर एनालाइजेशन करना बंद करो। जब भी आप ओवर एनालाइज करोगे या आप नेगेटिव वे से अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करोगे तो क्या-क्या होता है, तब प्रॉब्लम आती है, फोकस आपका हिलता है, आप अनफोकस्ड हो जाते हो। उसके अलावा आप बहुत पॉजेसिव हो जाते हो, बहुत बार अलूफ हो जाते हो, बहुत बार आप अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हो, अपनी फीलिंग्स के साथ अंदर ही अंदर परेशान रहे, बहुत बार इंटॉलरेंट भी हो जाते हो आप, क्योंकि परफेक्शनिस्ट हो, आपको हर चीज़ प्रॉपर इन ऑर्डर चाहिए, बेस्ट चाहिए, अच्छी सी चाहिए, वीनस से गवर्न जो हो। तो ऐसे में आपके जो लाइफ पार्टनर्स होते हैं ना, कई बार उनको बड़ी परेशानी होती है आपके साथ, वो कहते हैं ना ताल, कंधे से कंधा मिला के चलने की या चाल से चाल मिलाकर चलने की, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि आप एज अ पार्टनर ईजी नहीं हो, मतलब आपकी रिक्वायरमेंट्स, आपकी लाइकिंग्स, आपकी डिसलाइकिंग्स थोड़ी सी हटके हैं, डिफरेंट हैं। अब अगर मैं नटशेल में इसको पूरी वीडियो को कंसाइज करती हूँ तो मैं एक बात जानती हूँ पी लोगों के बारे में। पी वाले लोग जो है ना, एक प्रॉफिट की तरफ देखते हैं, और ये P R O F I T नहीं, ये है P R O P H E T. तो आप उस प्रॉफिट की तरह हो जो परफेक्शन ढूंढते हैं चीज़ों में, प्लस जो कॉन्सेप्ट्स को समझते हैं before time, ahead of time, time से पहले। In a nutshell, in one sentence I will say, आप कौन हो? आप मसीहा हो पीस के, प्रेजेंट में जीते हो, प्रेजेंट में जीना चाहते हो, प्रेजेंट में ही जीना समझते हो और पॉजिटिविटी के भंडार हो। हर चीज़ में आपको पॉजिटिविटी देखनी है और दिखानी है, और आप लोगों को बहुत, कहते हैं ना, परफेक्ट राय देते हो, बिना छल कपट के, बिना लाग लपेट के। हुए ना आप कमाल के लोग। इसीलिए आप सब लोग मेरे दिल के बहुत करीब हैं। Thank you so much for giving me so much love and affection on these series. And मुझे अच्छा लगेगा जब आप ये शेयर करेंगे, आप अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, उन सब लोगों के साथ जिनका नाम पी से है। अब वो चाहे प्रेरणा हो, प्रियंका हो, pranav हो, prateek हो, piyush हो, मतलब नाम तो अनगिनत हैं। शेयर करिएगा और किसी के चेहरे पे स्माइल लेकर आइएगा। Thank you so much, God bless you. Looking forward the series to continue. अगला कौन सा चाहिए कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। और हाँ, चलते चलते लास्ट टाइम वीडियो के नीचे कुछ कुछ लोगों ने दस बार लिख दिया था ma'am A A A A A, तो वो दस वोट नहीं काउंट होंगे, वो एक ही वोट काउंट होगा। Thank you so much, God bless you and lots and lots and lots of love.